नमस्काल GTV में आपका स्वागत है अलिगड़ के एक सभागार में हज्जारों की तादात में किसानों ने जुटकर चोधरी चरण सिंग के पुन्यतिति मनाये जाने और इस पुन्यतिति पर सुधान जली अर्पित करेंगे वो महामहिम राष्ट पती से चोधरी चरण सिंग को भारत रतन के उपादी दिये जाने की मांग पर ही पहरी किया है तथा वह उन्होंने कहा है कि किसानों के मसीह चोधरी चरण सिंग रहे हैं प्राण मजदूर संग के अध्यरक्ष डाक्टर ओंबीर सिंग ने कहा कि आज कल की भाती राजनित किरसी और किसी जीवन की उपेक्षा करती रही है पिछले एक दसक में लाकों किसानों ने आत्म हत्या की है जो प्रमाड है ऐसे विसंसमें में चोधरी चरण साब को याद करन और उनके विचारों के साथ क्रिसक समाज को जाग उप करना जोरी है किसानों ने अपने स्वाइमान की रक्षा के लिए अब जाग उठे हैं या चोधरी चरण सिंग के लिए सची सदान देली होगी महापंचायत में करीब दो हज्जा लोगों ने सामिर होने की आसंगा बत किसानों को पेंसन दिये जाने के मुद्धे पर विचार विमर्श कर रानमंत्री वह राश्ट्पती से माइब अलीगर से हमारे संबादा अजय कुमार की खास्ति और उनके लिए भालततन की बाद है यह सबसे प्रमुतिता है उस महापंचायत और उस महापंचायत की सोचना कि असकी महनत का और लागत अमूल ठीक से नहीं वहापंचायत कोई भी सरकार अभी तक कर भी नहीं पाई और आज भी नहीं हो पारा है केबल आकड़ों में बाते होती है या फिर बादे बाते होती है किसां को लाव कारी जाए जाए करीम गरी मतरा से भी आएंगे अलिगड़ पूरा जिला जिसमें तीन से 400 गाओं के करीम करीम किसान मदूर गत्रत होगी कितरे किसान आ रहे हैं जी कितरे किसान लगव दाइज से 3,000 बाद जाना चाहरे हैं किसान सरकार को यह बताना चाहरे हैं कि जो आपके लागात को आकलल करने के तरीके वो गलत है वास्तम में एक छोटा सा एक्जाम्पल में आपको तो गेहूं का हमने आंक लंग किया है दूद का भी आंक लंग किया है